आपका स्वागत है और आई आपको मिलवाते हैं कुछ पत्रकार दोस्त में तरह आया थे काफे दूर से चल के लोग मेरी मेरी थार का वीडियो बनाने के लिए और इसको थोड़ा चला अलाक लोग इसको भी देखे हैं ताइये इंसे पूछते हैं कि कैसा इनको लगा मेरा इं ये एक बाइं भाई के सपोर्ट करके इनके टाइलन्ड के एक कला मिल जाए इन्हों सपना को सकार क्करने के लिए 1 मीनी थार बना दिये ए उस थार से 202 गुना बेटर इनका मीनी थार मीं चाहें का वीडियो भी बनाया हूं जो एन्दी टाइम्स चैनल पर अपको मिल जाए कि यह कुछ भाई को मेरे सपोर्ट मिले कम का मिले अगर आप जो नार्बर फोर्टने बिज ले चला के आते हैं तो उसमें और इसको चलाने में क्या फरख मिरा थो सच बताए ना तिथार से हजार गुना बेखर है और इसमें एक चीज चलाने के चीज जहते क्या मिलता है इसमें एक चीज मिलता है कि एक मुहबबत मिलता है आपका जो आपने मुहबबत से बना है उस चीज से बहुत मतलब ड्राइब इसका तो एक इतना इसली ड्राइब है इतना आशान ड्राइब है जी उस सब चीज को देखते इनने इस सब चीजों को बनाया है नस्तरिया आपका अपना पट्चे देगी हमारे ख़ड़ा दर्सकों हम भुश्पुरिया मार्टी किलाल यूपी बिहार के हरी ख़बर हमने के कब्रेज करें डिसन और आज भईया के खार मोर्या जोनी इन्जिनिक बाटे चैनल यहां पर और यह वह तीन महीना पहले ख़बर के दखने रहनी सन तो मिन के मन में रहे कि ख़बर बनाई से लेकिन टाइम के अभाव में और हमने के बिहार के चुरे जोन कब्रेज करते ने सो के दरान टाइम ने मिट पहते और हम ने महां लोग भाई आए और इंडिया नेज वर्ड चैनल मेरा खुद का चलता है और रिपोर्टर बाबू के नाम से मुझे लोग जानते हैं और मैं भाई साब का जितना भी मतलब तारिफ की जाए इनके कारीगरी का उतनाई कम होगा क्योंकि इन्होंने जो थार मिनी थार जो बनाया गजब की अनुभूती सुखद अनुभूती कहिए तो इसको हमने चलाया खुदी ड्राइब किया जो कि इंडिया नेज वर्ड और अपने क्या बोलते हैं रिपोर्टर बाभू दोनों चैनल पर आपको देखने को मिलेगा और यह थार आपका गजब गजब का आपको बहुत-बहुत सुखकामना है ऐसे ही मतलब आप टेक्निकल चीजों को ले करके आते रही आप इतक हम लोगोंने कुशी नगर के चीजों को प्रतिभा को दिखाने का कारे करते थे और आप से हम लोगों को खुदी एक वह थी कि मिलना है और इस चीजों को दिखाना है दर्सकों को तो कुशी नगर के दर्सकों और जो भी हमारे इंडिया नियूज वर्ल्ड के दर्सक हैं जहां से भी देख रहा हैं यह बाई को कि जर्व आप बनाते रहते हैं उस पर दिखाते रहते हैं और जो भी मतलब इनके समझारी यह इनके चैनल पर आखे आप देख सकते हैं और बाकी हमारे साथी पत्रकार जैवेज साहबुदीन है नमस्कार भईया आपका मेरे चनल में स्वागत है अपना थोड़ा सा पर्चे दीजिए और गाड़ी चला के आपको कैसा लगा थोड़ा बताईए कश्ण मेरे नाम जावेशा बुद्दिन है मैं कुशिनेगर के धर्ती से आजमगर की धर्ती पे आया हूँ और खासकर मैं इन थार लेने का क्योंकि लेकिन जब आपका ये थार मैंने देखा तो मैं को लगा कि नहीं हम 16-17 लाग रुपे लगा कर थार लेने से बेटर है कि हम डाई 3 लाग रुपे का थार क्यों नहीं ले ले इसमें न डीजल न पेट्रॉल एक बार चार्ज करी आराम से चार लोगों बैठाके और एक चीज और है कि पॉलो संसरी है सबसे बेस्ट है और ये भाई साब इतने नेक दिल आदमी है कि हम लोग जब इनके घर पहुंचे ये बहुत पूर फैमली से बहुत गरीब फैमली से तो आप लोग से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा और यहां के जो सांसद बोशपूरी दुनिया के बहुत बड़े कलाकार और आजमगड के सांसद दिनेसलाल यादव उर्फ निरहओजी है मैं उनसे भी खाथ जोड के रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि भाई के लिए कुछ करिये क्योंकि हमारे भारत के प्रधान मंतरी नरेन्दर मोदी जी का ये कहना है कि हमारे देश में युवा जो है वो आत्म निर्वर बनने की कोशिश कर रहे हैं और जो लोग असी से लगवग पचासी परसेंट युवा हमारे देश में रहते हैं तो जो युवा देश के लिए कुछ करना चाहते हैं तो वह भारत के प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी उनके लिए कुछ कर रहे हैं तो सांसद महोदे और विधायक महोदे आप लोगों से मेरी हाथ जोड़ के गुजारिस है कि भाई के लिए कुछ करिए क्योंकि यह बहुत गरीब फेमिली साते हैं एक छोटा सा एर इक दुकान चलाते हैं और इनका एक यूटूब चैनल भी ह है इसको भी आप लोग सस्क्राइब करें और यह सच में बता है गाली चलाने में जो मजा हमको आया वाकई में बहुत ही जबर जस्ते तो आप सभी से मेरी यही गुजारिस है कि आप लोग इनको जादा से जादा सपोर्ट करें और पुना एक बार मैं यहां के सांसद और व जो ही राश्ते का ठकान था जो दूर हो गया बहुत मजा है आप से मिलकेован जो बहुत बहुत प्रखरा कमना करताओं कि देन राथ दुगना चोगना जितना बहुत ही अच्छा लगा आपका यह थार देते हैं जो नी थार हमने भीया अपने खुद अपने हाथों से बनाया है और इसके बारे में कुछ भी अगर आपको जानना है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर आके इसके बारे में कमेंट के पूछ सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा सेर करें धन्यवाद जहीं